Aankhon Ke niche kale ghere बन गए हैं तो क्या करें? ऐसा कौन सा घरेलू इलाज है जो एक ही दिन में आंखों के काले घेरे मिटा देगा? यही चाहते हैं ना आप? तो आज हम इसी बारे में बात करेंगे। नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और आपका स्वागत करता हूं jaipurthepinkcity channel पर। जो लोग धूप में बहुत ज्यादा रहते हैं उससे उनकी आंखों के नीचे काले घेरे बनने लग जाते हैं। जिनको ठीक से नींद नहीं आती, रात भर करवटें बदलते रहते हैं, गोली खानी पड़ती है तब जाकर नींद आती है, तो उन लोगों की आंखों के नीचे काले घेरे हो जाते हैं। जिन लोगों को खून की कमी रहती है उनकी आंखों के नीचे खून का बहाव कम हो जाता है, जिससे काले घेरे बन जाते हैं। आंखों के नीचे काले घेरे होने पर चेहरे की सुंदरता खत्म हो जाती है। बीमार बीमार से, हमेशा थके थके से और बूढ़े दिखाई देने लगते हैं। आयुर्वेद के अलावा और कहीं भी इसकी कोई दवाई आज तक बनी नहीं है। बस खाली ऊपर से मेकअप करके इन काले घेरों को छुपाना पड़ता है और उल्टा वो केमिकल वाला मेकअप उन काले घेरों को और ज्यादा गहरा कर देता है। जबकि आंखों के काले घेरों की इस बीमारी को आप अपने घर में चार पांच रुपए की सस्ती सस्ती चीजों से बहुत आराम से ठीक कर सकते हैं। ये घरेलू नुस्खे बनाने और यूज करने में बहुत सरल भी होते हैं और सौ परसेंट सेफ भी होते हैं। इसलिए आज मैं आपको आंखों के काले घेरे जड़ से खत्म करने वाले तीन जबरदस्त घरेलू नुस्खे बता रहा हूं। चलिए इनको बनाते हैं। Dark Circles के लिए जो ब्यूटी पैक हम बनाने वाले हैं उसके लिए हमें चाहिए मुल्तानी मिट्टी पाउडर, खीरे का रस और आलू का रस। खीरे और आलू का रस बनाने के लिए आप इन दोनों सब्जियों को एक एक करके मिक्सी में पीस कर छान लीजिए। अब एक कटोरी में एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी पाउडर लीजिए, फिर इसमें एक चम्मच खीरे का रस और एक चम्मच आलू का रस डालकर अच्छी तरह मिला लीजिए ताकि एक पेस्ट बन जाए। अब इस पेस्ट को डार्क सर्कल्स पर लगाकर सूखने तक छोड़ दीजिए और फिर सादे पानी से धो लीजिए। इस रेमेडी को रोज़ाना यूज़ करने से डार्क सर्कल्स आठ से दस दिनों में ख़त्म हो जाते हैं। अगर आपके डार्क सर्कल्स काफ़ी पुराने हैं तो आपको इनसे पूरी तरह छुटकारा पाने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लग सकता है। ऐसे में जब आप आठ दस दिन में ये देखें कि इस रेमेडी से आपके डार्क सर्कल्स हल्के होने लगे हैं, तब आप इसे तब तक कंटिन्यू कर सकते हैं जब तक कि ये डार्क सर्कल्स पूरी तरह ख़त्म नहीं हो जाएं। डार्क सर्कल्स का ये ब्यूटी पैक मेल और फीमेल दोनों ही यूज़ कर सकते हैं। आंखों के नीचे के डार्क सर्कल्स खत्म करने के लिए जो चीज़ें आपको चाहिए वो हैं चाय पत्ती और पानी। एक पैन में आधा कप पानी ले लीजिए, इसमें आधा चम्मच चाय पत्ती डालकर अच्छी तरह से उबाल लीजिए। जब ये अच्छी तरह उबल जाए तो इसे आपको छान लेना है। छानने के बाद इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। जब ये ठंडा हो जाए तब दो कॉटन बॉल्स लेकर उनको चाय के इस पानी में डुबो लेना है। फिर रुई की बॉल्स को निचोड़ लीजिए और एक प्लेट में रखकर फ्रिज में ठंडा होने के लिए कुछ देर रख दीजिए। अब रुई की इन ठंडी बॉल्स को फ्रिज से निकालना है और आंखें बंद करके आंखों पर डार्क सर्कल्स को कवर करते हुए रख लेना है।
इस तरह इसे 15-20 मिनट तक डार्क सर्कल्स पर रखना चाहिए। इसके बाद इसे हटाकर आंखों को ठंडे पानी से अच्छी तरह धो लेना है। रोजाना दिन में एक बार किसी भी टाइम पर आपको इसे करना है। दो हफ्ते तक इस प्रयोग को करना चाहिए। इससे हमने डार्क सर्कल्स को पूरी तरह खत्म होते हुए देखा है। अगर दो हफ्तों में इससे आपके डार्क सर्कल्स बहुत हल्के हो जाएं लेकिन खत्म नहीं हो तो आप इसे और एक दो हफ्तों तक यूज कर सकते हैं। इसे यूज करते समय ध्यान रखें कि चाय का पानी आंखों के अंदर नहीं चला जाए। इसे यूज करने से पहले अपनी हथेली पर इसे लगाकर देख लें कि इससे आपको कोई एलर्जी तो नहीं है। आंखों के काले घेरे खत्म करने के लिए आपको चाहिए गुलाब जल, कच्चा दूध, चावल का आटा, बादाम, हल्दी और शहद। चावल का आटा बाजार में किराना की दुकान पर भी मिल जाता है। घर पर इसे बनाने के लिए चावल को मिक्सी में पीस लीजिए। इसी तरह बादाम को भी मिक्सी में पीसकर पाउडर बना लीजिए। अब एक कटोरी में आधा चम्मच गुलाब जल, एक चम्मच कच्चा दूध, आधा चम्मच चावल का आटा, दो चम्मच बादाम का पाउडर, एक चुटकी हल्दी पाउडर और आधा चम्मच शहद अच्छी तरह मिला लीजिए। इस तरह से एक पेस्ट बन जाएगा। अगर ये पतला हो तो इसे गाढ़ा करने के लिए थोड़ा चावल का आटा और मिला लें। इसे डार्क सर्कल्स पर लगाकर 20 मिनट के लिए छोड़ना है, फिर इसे पानी से धो लेना है। आपको रोजाना दिन में दो बार इसका यूज़ करना है। एक हफ्ते तक इसे यूज़ करने से एक हफ्ते में ही काले घेरे बहुत हल्के पड़ जाते हैं। इस नुस्खे में मौजूद सभी चीज़ें स्किन का कलर फेयर करती हैं और ब्लड सर्कुलेशन को ठीक करती हैं, जिससे डार्क सर्कल्स एक दो हफ्तों में ही खत्म हो जाते हैं।
आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे देखते रहने के लिए jaipurthepinkcity channel को सब्सक्राइब कीजिए।